हेलो दोस्तों, good morning all of you, welcome to our channel Dev right way education. मैं रोशन कुमार, जैसे कि आप लोगों के लिए डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ रहा हूँ फिजिक्स का, तो उसी तरह से आज मैं आप लोगों के लिए फिर से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ फिजिक्स के चैप्टर मैकेनिक्स का। तो जो बच्चे इस चैनल में नए आए हैं तो इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसा क्वेश्चन मैं आप लोग को सॉल्व करवा रहा हूँ कि उसका सारा का सारा मैं कॉन्सेप्ट आप लोग के लिए अवेलेबल करा दे रहा हूँ। ठीक है, ओके बच्चों, क्योंकि मैं आप लोग को चैप्टर वाइज नहीं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मैं जो भी क्वेश्चन उठा रहा हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे मैं मैकेनिक्स पढ़ा रहा हूँ तो मैकेनिक्स का जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं उठा रहा हूँ तो वो ऑप्शन में, जैसे option number A B C D, तो सारा का सारा मैं ऑप्शन को समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। तो इस तरह से आप देखिएगा कि एक क्वेश्चन को मैं चार या पाँच या ज़्यादा, उससे ज़्यादा ही बोल सकते हैं, मैं उतना क्वेश्चन को मैं आपके सामने सॉल्व कर दे रहा हूँ और उसके कॉन्सेप्ट को मैं इजीली समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। तो ये जो सेशन आप लोग का चल रहा है, ये सेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे साथ जुड़े और ये आप ही लोग कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, for every action is an equal to opposite reaction. Question बोल रहा है कि जो बच्चे हिंदी के हैं, मैं उनको हिंदी में ही बोलूँगा, ठीक है, कि कोई भी एक्शन का, किसी भी एक्शन का, जैसे क्या सर, जैसे इस बॉडी में आप फोर्स लगाए, मतलब क्या दिए, एक एक्शन दिए, ठीक है, तो ये बॉडी क्या करेगा, आप पर एक अपोजिट रिएक्शन लगाएगा। क्या लगाएगा, एक अपोजिट रिएक्शन लगाएगा, ठीक है। जैसे आप किसी भी ऑब्जेक्ट को हाथों से मारते हो तो क्या आता है, आपका हाथों में भी चोट लगता है, लगता है ना। तो ये कौन सा लॉ कहलाता है, ये आपको बताना है। या, या लॉ कौन सा लॉ कहलाता है, या किसके द्वारा दिया गया था, ये जो लॉ है ये किसके द्वारा दिया गया था, न्यूटन के द्वारा दिया गया था, अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा दिया गया था, या बोर के द्वारा दिया गया था, या हैंडनन के द्वारा दिया गया था, किसके द्वारा यह दिया गया था। तो जिसका ऑप्शन नंबर ए आ रहा है उसका राइट आंसर है। तो किसके द्वारा दिया गया था, न्यूटन के द्वारा। तो आपको पता होगा कि तीन न्यूटन्स लॉ दिया गया था, एक न्यूटन्स फर्स्ट लॉ, एक न्यूटन सेकेंड लॉ और एक न्यूटन्स थर्ड लॉ, ठीक है। न्यूटन्स फर्स्ट लॉ में क्या होता था कि कोई बॉडी रेस्ट में है या रेस्ट, कोई बॉडी अगर मोशन में है तो वो अपना इस कंडीशन को तब तक <clears throat> करके रखा हुआ रहेगा तब तक कि जब आप उसमें एक्सटर्नल कोई फोर्स अप्लाइड नहीं कर दो। मतलब क्या सर? अरे मतलब सिंपल सा है कि जैसे ये बॉडी रेस्ट में है, ये बॉडी रेस्ट में तब तक रहेगा जब तक कि तुम इसमें किसी भी तरह का एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा दो। अगर ये बॉडी मोशन में है तो ये बॉडी तब तक मोशन में रहेगा जब तक कि आप इसमें किसी भी तरह का एक्सटर्नल फोर्स नहीं अप्लाइड करेंगे। ठीक है, तो इस तरह का लॉ को बोलते थे हम लोग Newton's first law. Newton second law क्या होता था? न्यूटन सेकेंड लॉ हमारा देता था force is equal to mass into acceleration. और यानी न्यूटन फर्स्ट लॉ जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका होता है? चेंज इन मोमेंटम का, चेंज इन द रेट और directly proportional to the rate of change of momentum. और इसी rate of change of momentum का यूज करके हम लोग क्या लाते हैं, फार्मूला लाते हैं, force is equal to mass into acceleration. ठीक है, न्यूटन थर्ड लॉ क्या होता है? न्यूटन थर्ड लॉ बोलता है every action is equal to the opposite reaction. जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक बंदूक है, आपके पास क्या है, एक बंदूक है, ठीक है, बंदूक है। जैसे ही आप गोली को मारते, मतलब कि आप अपने ट्रिगर को क्लिक करते हो, ट्रिगर को जैसे ही क्लिक करते हो इससे क्या निकलता है, गोली निकलता है, इससे गोली निकलता है। जैसे ही गोली इससे निकलता है तो आपका जो हाथ है, जिसको जैसे आप इसको होल्ड करके रखे हैं, आपका हाथ क्या हो जाता है, पीछे की तरफ मतलब कि ढकेल दिया जाता है, ढकेला जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो फोर्स लग रहा है गोली का, बंदूक का, गोली का, वो इधर की तरफ लग रहा है। और न्यूटन थर्ड लॉ के अनुसार क्या होता है कि अगर आप इधर की तरफ एक्शन किए हैं तो इसका अपोजिट डायरेक्शन में एक रिएक्शन होगा। इसके कारण क्या होता है कि हमारा जो हाथ है वो पीछे की तरफ ढकेला जा जाता है। ठीक है, इसी तरह से नाव के केस में भी होता है। जैसे अगर कोई नाविक है, नाव चला रहा है, कोई नाविक है, नाव चला रहा है, तो ये नाविक अगर आगे की तरफ क्यों जा पाता है? क्योंकि ये एक रिएक्शन लगाता है, एक्शन लगाता है पीछे की तरफ, एक एक्शन लगाता है पीछे की। सर बोलेगा सर क्या क्या करता है पीछे की तरफ? तो आपको ध्यान होगा कि नाविक क्या करता है, अपने हाथों में एक डंडा रहता है, वो डंडे को क्या करता है, पानी को ऐसे करके डंडे से पीछे करने का कोशिश करता है, जिसके कारण अपोजिट रिएक्शन एक एक्शन डेवलप होता है और जिसके कारण नाव क्या होता है, आगे की तरफ मूव करना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा कहानी था किसके लिए, न्यूटन फर्स्ट, न्यूटन्स लॉ के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको फर्स्ट क्वेश्चन इजीली समझ में आ गया होगा। चलिए तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जो बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, तो आप लोग को न्यूमेरिकल भी सॉल्व करना आना चाहिए। ठीक है, क्योंकि आजकल के एग्जाम में देखा गया है कि ज़्यादा न्यूमेरिकल और डेरिवेशन टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं, फार्मूला टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a man jumped at a speed 5 metre per second, अच्छा, फ्रॉम ए स्टेशनरी बोट। चलिए भैया, पहले तो मैं क्या करता हूँ, एक बोट ही बना लेता हूँ।
ये क्या है, एक बोट है। चलिए सर ठीक है। A man jumped at a, uh, at a speed of 5 meter per second from a stationary boat and boat moves, यानी ये जो बोट है ना वो स्टेशनरी कंडीशन में, रेस्ट, मतलब स्टेशनरी का मतलब क्या था, रेस्ट कंडीशन में। और फिलहाल के लिए इनिशियल कंडीशन में मेरा जो पर्सन होगा इसमें ये भी किस कंडीशन में होगा, रेस्ट कंडीशन में होगा। सेकेंड कंडीशन क्या है कि ये जो पर्सन है ये ग्राउंड में आने के लिए क्या करता है, कूद जाता है, कूदता है, कुछ इस तरह से कूदता है, और इसका इस तरह से कूदता है कि इसका जो वेलोसिटी है वो 5 मीटर पर सेकेंड हो जाता है। ठीक है sir. Moves off with the speed 0.5 metre per second, यानी बोट का जो अब जो स्पीड होता है ना वो 0.5 मीटर पर सेकंड का बराबर, मतलब क्या, मतलब ये कि जब आप इससे कूदिएगा तो कूदिएगा तो आप तो एक्शन इधर की तरफ लगाए, तो न्यूटन थर्ड लॉ के अनुसार इसका जो बोट का जो मूविंग होगा अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, यानी इधर होगा, और इधर का नाव का ही स्पीड दिया हुआ है 0.5 मीटर सेकेंड के बराबर, यानी ये सेकेंड केस है, याद रखिएगा। जब, जब ये पर्सन का स्पीड 5 मीटर पर सेकेंड है तो उस केस में इस नाव का जो स्पीड है वो 0.5 मीटर पर सेकेंड है। How many times the mass of boat is greater than that of man, मतलब क्या पूछा जा रहा है कि बोट का जो द्रव्यमान है वो आदमी के द्रव्यमान से कितना ज्यादा है, ये हमको फाइंड आउट करना है। That means आपको पता हो, आपको पता करना है एम फॉर एम और बी फॉर बोट, यानी मैन और बोट में आपको रिलेशन पता करना है कि क्या रिलेशन है, वो भी मास के कंपेयर में। चलिए इस क्वेश्चन को कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे देखते हैं। ठीक है, ये आप पहले फिगर को देख लीजिए क्योंकि हमारा जो क्वेश्चन है इसी फिगर पर पूरा का पूरा बेस्ड रहेगा। चलिए लेकिन मैं कुछ बोल देता हूँ ताकि ये स्क्रीन पर आपके पास फिगर रहे और ये चीज़ अब मैं जो बोलने वाला हूँ उस चीज़ को अच्छे से समझिएगा। ठीक है, मैं क्या करूंगा, मैं मान लूंगा, क्या मानेंगे सर आप, ये जो पर्सन है ना, इस पर्सन का मास क्या मान लूंगा, एम मान लूंगा। अरे आदमी है, मैन है, तो man for M, M for कोई को मान लिया। चलिए सर, और एक बोट है ना, बोट का भी कुछ ना कुछ तो जो मास होगा ना वो क्या मान लिया, बी। सर क्यों माने सर, अरे क्योंकि हमको कंपेयर करना है बोट और मैन में, इसलिए इसका मास आपको कंसीडर करना ही होगा ना। वो आपको क्वेश्चन में तो मेंशन नहीं है ना, अगर क्वेश्चन मेंशन दे दिया रहता तो आपसे थोड़ी नहीं पूछता कि मास और बोट में क्या डिफरेंस है, नहीं पूछता। ठीक है, चलिए सर ठीक है। तो इनिशियल कंडीशन में जब आप देखिएगा तो, तो देखिएगा तो क्या है ना, आपके पास पर्सन का वेलोसिटी है और ना आपके पास कोई बोट का वेलोसिटी है, मतलब वेलोसिटी नहीं है। ठीक है, तो इनिशियल केस में क्या हो रहा है, इनिशियल केस में आप देखिएगा जंप होने से पहले, जंप होने से पहले इनिशियल केस में वेलोसिटी जो है वो जीरो के बराबर है, और आपको पता है कि जब किसी भी बॉडी का वेलोसिटी अगर जीरो के बराबर होता है तो उस केस में मोमेंटम किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर होता है। और इसी मोमेंटम का यूज हम लोग करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। कैसे सर? क्योंकि हमको पता है कि law of conservation of momentum नाम का कोई एक चीज होता है जिसके अनुसार क्या होता है कि कोई भी इफेक्ट हो रहा है, जैसे मान लेते हैं दो बॉल है, दो बॉल क्या कर रहा है, एक दूसरे से टकराएगा, टकराने से पहले का मोमेंटम और टकराने के बाद का मोमेंटम दोनों क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। इसी को बोलते हैं law of conservation of momentum. यानी मोमेंटम को क्रिएट नहीं करेंगे, ना ही डिस्ट्रॉय करेंगे, वो क्या हो जाता है, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। इसी तरह नौ वाले भी केस में क्या होगा कि before, uh, before stationary condition is equal to हो जाएगा after in after gaining the velocity. ठीक है बच्चों, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को किस तरह से सॉल्व करेंगे, बहुत ही अच्छे बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, अच्छेदार मतलब बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में एक अलग ही मजा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हुआ क्या कि मैंने तो मान लिया, मैंने क्या माना सर कि मैन का जो मास है वो मैंने मान लिया एम के बराबर, और बोट का जो मास है वो मैंने किसके बराबर मान लिया, बी के बराबर। अच्छा सर ठीक है, तो हमको पता चल गया, क्या पता चल गया सर कि momentum of boat, momentum of M for momentum of boat plus momentum of man यानी पर्सन इज इक्वल टू क्या है, जीरो है सर। क्यों सर? अरे इसलिए सर क्योंकि इनिशियल कंडीशन का बात कर रहा है, पहले वाले कंडीशन का नहीं, बिफोर जंप का बात कर रहा है, बिफोर जंप का बात कर रहा है, बिफोर जंप का जब बात कर रहा है तो इसका मोमेंटम भी जीरो होगा और इसका मोमेंटम भी जीरो होगा और दोनों का समेशन कर दीजिएगा तो जीरो के बराबर ही तो आएगा ना। अच्छा सर ठीक है, लेकिन जैसे ही वेलोसिटी में आ जाता है यानी आफ्टर जंप का अगर बात करेंगे तो फिगर को ध्यान में रखिएगा, आफ्टर जंप में अगर हम पर्सन का बात करते हैं यानी एम पर्सन का बात करते हैं, किसका बात करते हैं, पर्सन का, ठीक है। तो पर्सन का अगर बात करते हैं तो पर्सन का जो हम लोग को वेट लिए, सॉरी मास लिए, किसके बराबर लिए, एम के बराबर लिए, किसके बराबर लिए, एम के बराबर। और आपको पता होगा कि जो पर्सन है ना वो कुछ इधर के डायरेक्शन में कूद रहा है। अच्छा सर, यानी इसका जो वेलोसिटी होगा पर्सन को क्या होता है सर, मास इंटू वेलोसिटी होता है। यानी मास जो है सर वो स्मॉल एम तो हम लेंगे ही, और वेलोसिटी जो है ना सर वो पर्सन का वो पांच के बराबर है। अच्छा ठीक है, अब क्या हो रहा है, अब यहाँ पर जो नौ लगा हुआ था ना, यहाँ पर जो नौ लगा हुआ था ना, ये नौ इसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट हो जाता है और इसका स्पीड दिया हुआ था जीरो पॉइंट फाइव मीटर पर सेकेंड। अब देखिए पीछे की तरफ हो रहा है तो यहाँ पर माइनस का साइन आपको देना पड़ेगा, यही साइन कन्वेंशन है।
ठीक है। चलिए अब बोट का जो मास है वो b के बराबर माना हुआ हूं और यहाँ पर जो वेलोसिटी है वो 0.5 है और यही बराबर हो जाएगा किसके बराबर, किसके बराबर, जीरो के बराबर, किसके बराबर, जीरो के बराबर। क्यों सर? अरे इसलिए ना क्योंकि हमको पता है according to the law of conservation, according to law of conservation क्या होगा, क्या होगा, P initial is equal to P final होगा। P initial जब मेरा जीरो के बराबर है तो सिंपल सा बात है कि P final भी आपका किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा। चलिए ठीक है, अब देखिए इसके बाद जो इक्वेशन आया तो इसके बाद इक्वेशन क्या आ गया देख लीजिए। तो इसके बाद अगर हमें इक्वेशन लिखो फिर से तो क्या आया था, फाइव इंटू एम यानी फाइव एम आया था और माइनस में क्या आया था, zero point five B is equal to आया था जीरो, यही आया था सर, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्या कर देंगे, five M is equal to zero point five B कर देंगे, यानी एम अपॉन बी यहाँ से निकल जाएगा। क्या निकल जाएगा, एम अपॉन बी या बी अपॉन एम जो बोल सकते हैं। तो हम लोग बी अपॉन एम निकाल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर सर बी ऊपर में क्यों कर रहे हैं, अरे इसलिए कर रहे हैं ना कि how many times of the boat greater, यानी बोट कितना ज्यादा है मास ऑफ मैन से। तो बी अगर ऊपर कीजिएगा ना तो वह क्वेश्चन थोड़ा सा इजीली यानी मतलब इजीली तरीके से सॉल्व हो सकता है, ठीक है। ऐसे एम अपॉन बी भी कीजिएगा तो नो डाउट आंसर नहीं आएगा, आंसर इससे भी आ जाएगा, ठीक है। तो बी अपॉन एम कर देते हैं, एम के साथ मल्टीप्लाई है पाँच तो ऊपर भी पाँच आ जाएगा और बी के साथ मल्टीप्लाई है तो नीचे जीरो पॉइंट पाँच आ जाएगा। ये कटेगा, ये कटेगा, ये कटेगा, ये कटेगा, ठीक है। तो b is equal to क्या आ गया, टेन एम के बराबर आ गया। मतलब क्या, ये जो, ये जो मेरा बोट है ना वो क्या है, आदमी के मास से दस गुना ज्यादा है, जैसा कि आपको ऑप्शन नंबर डी में आंसर नजर आ रहा होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number D, that means ten times is the right answer. समझ में आया, समझ में आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मेरा न्यूमेरिकल पार्ट ही है। क्वेश्चन क्या पूछा है कि the ratio of kinetic energy of the bodies of same mass is four ratio nine. अच्छा ठीक है, काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी का कॉन्सेप्ट आ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप समझ लीजिए कि काइनेटिक एनर्जी क्या होता है। तो कोई बॉडी है, अगर ये बॉडी में वेलोसिटी है तो मोमेंटम तो होगा ही, नो डाउट, लेकिन अगर ये मोशन में है तो इसमें एक एनर्जी होता है, क्योंकि उसमें कौन सा एनर्जी होता है, काइनेटिक एनर्जी। और ये काइनेटिक एनर्जी अगर इसका मास m है, इसका वेलोसिटी अगर v है, तो काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर। अच्छा सर ठीक है, ये रिलेशन दिमाग में रखिएगा क्योंकि यही रिलेशन का यूज करके मैं अभी ये जो न्यूमेरिकल सॉल्व करने वाला हूँ वो करूंगा। चलिए तो क्वेश्चन क्या बोला हुआ है कि ये मास का जो रेशियो है ना वो फोर रेशियो नाइन है, तो हमको निकालना है the ratio of velocity will be क्या होगा, रेशियो ऑफ काइनेटिक एनर्जी निकालना है एक तरह से। तो देखिए इसका क्वेश्चन हम लोग किस तरह से सॉल्व करेंगे, तो हमको पता है कि काइनेटिक एनर्जी जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो रहा है मास इंटू वेलोसिटी के स्क्वायर का। अच्छा सर, तो kinetic energy one upon kinetic energy two upon is equal to लिख सकते हैं M one by M two is into V one by V two का स्क्वायर लिख सकते हैं सर, क्यों नहीं लिख सकते हैं। और ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये जो रेशियो है ना ये फोर रेशियो नाइन के बराबर दिया हुआ है। किसके बराबर दिया हुआ? फोर रेशियो नाइन के बराबर। अच्छा sir, V one upon V two का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या बोला था, ratio of kinetic energy of the two bodies of same mass is, अच्छा एक sorry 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 यहाँ पर सेम मास का बात किया, यानी मास इक्वल है, और ये जो वैल्यू दिया हुआ है ना फोर रेशियो नाइन, वो एक्चुअली में ये M one upon M two नहीं है, ये चार बटा नौ के बराबर है, ठीक है। तो थोड़ा सा देख लीजिएगा, थोड़ा सा देख लीजिएगा, ये ये हाँ ये साफ मैंने कर दिया, अब कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बच्चा, ठीक है। हम्म तो यहाँ ये फोर बाई नाइन के बराबर दिया, और मास इक्वल है यानी एम बाई एम लिख देते हैं, और इनटू क्या है V one upon V two का होल स्क्वायर। अब सही है, ठीक है। ये एम एम यहाँ से कैंसिल होगा तो यहाँ से V one upon V two आ जाएगा किसके बराबर, अंडर रूट में फोर बाई नाइन के बराबर। और under root four by nine क्या होता है, फोर का रूट जब तोड़िएगा तो दो हो जाएगा, और नाइन का जब रूट तोड़िएगा तो दो बटा तीन हो जाएगा। तो आंसर किसमें नजर आ रहा है, बी, यानी B is the right answer, two ratio three answer इसका हो जाएगा। ठीक है बच्चों, समझ में आया, समझ में आया या नहीं आया? अगर समझ में आया तो लाइक कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलना चाहता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है cycle and cars, cycle and cars used ball bearing. किसका यूज करता है, बॉल बियरिंग का। क्यों करता है भैया? कुछ बॉल बियरिंग, जब आप साइकिल अगर चलाते हो, मैं अभी तो कार का नहीं बात करूंगा, लेकिन अधिकांश बच्चे साइकिल चलाए होंगे। अब जब उनका साइकिल जब खराब हो जाता है या मैं इसको क्या बोलते हैं, सर्विसिंग के लिए वो साइकिल को लेकर जाते हैं, तो आगे का चक्का या पीछे का चक्का में देखिएगा, ठीक है, जहाँ से चेन मेरा कनेक्ट होता है, जहाँ से क्या होता है चेन कुछ इस तरह से, यहाँ पर कुछ इस तरह से गोल टाइप का होता है, और यहीं से क्या होता है चैन कनेक्ट होता है, ठीक है। तो इस चैन में क्या होता है ना, बॉल का हम लोग यूज करते हैं, बॉल बियरिंग का यूज करते हैं, ठीक है। तो आखिर ये बॉल बियरिंग का यूज क्यों करते हैं, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है। आप साइकिल जब चलाते होंगे तो ये अगर बॉल बेयरिंग खत्म हो जाता है ना, तो इस केस में कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। क्या क्रिएट हो जाता है, प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है।
मतलब उसमें प्रॉब्लम क्या क्रिएट हो जाता है ना कि जो ये, ये एक्चुअली में एक्सल कहलाता है, तो एक्सल जो होता है ना वो एक्सल ही मतलब कि क्या होता है कि एक्सल हो गया, और ये जो व्हील होता है ना इसके बीच का जो कांटेक्ट का जो काम करता है ना वो खत्म रिड्यूस हो जाता है, धीरे रिड्यूस हो जाता है, और जिसके कारण जब आप चलाते हो ना बिना बॉल बेयरिंग का तो साइकिल जो है ना वो कट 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 आवाज देना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। और वो साइकिल जो सॉफ्ट करना मतलब सॉफ्टली तरीके से मूव भी नहीं करता इसमें। तो इसमें जब आप बनाने जाओगे ना साइकिल को तो क्या होता है, बॉल का इसमें ग्रीस लगा दिया जाता है और इस तरह से गोला गोला सिल्वर कलर का होता है। कौन सा कलर का होता है, सिल्वर कलर का होता है। और उसमें कौन सा, उसमें जो कॉन्टेक्ट जो होता है वो कौन कैसा किस टाइप का कॉन्टेक्ट होता है, इसमें हम सरफेसिंग कॉन्टेक्ट होता है, बहुत सारा टाइप का होता है कॉन्टेक्ट, मतलब कि लोअर होता है, अपर होता है, वो बात का बात है, ठीक है ना, वो अभी हम उधर की तरफ नहीं जाएँगे, उतना आपका टाइम वेस्ट नहीं मैं करूंगा, ठीक है। तो सिंपल सा समझना है कि आखिर हम लोग कार और साइकिल में बॉल बेयरिंग का यूज क्यों करते हैं। Option number A, the actual area of the contact between the wheel and the axle is increase, ना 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 ना, the effective area of the contact between the wheel and axle is increase, ये भी नहीं होगा, एरिया उरिया का कुछ कॉन्सेप्ट, ठीक है। The effective area of the contact between the wheel and axle is reduced, wheel and axle is reduced, हाँ ये रिड्यूस्ड हो जाता है, इंक्रीज नहीं करेगा, इंक्रीज नहीं करेगा, लेकिन क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C is the right answer, ठीक है बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलना चाह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a batsman hits a cricket ball. एक बैट्समैन है जो क्या करता है, बॉल को हिट करता है। एक बैट्समैन है बॉल को क्या करता है, हिट करता है। कोई बॉलर बॉलिंग किया, हिट किया, चलिए सर कोई दिक्कत नहीं। Which then rolls on a level ground, जैसे ही हिट किया तो बॉल क्या होएगा, ग्राउंड के साथ कांटेक्ट में आया, और धीरे धीरे आगे जाने के बाद क्या होता है, शॉर्ट डिस्टेंस कवर करने के बाद बॉल जो होता है वो रेस्ट में आ जाता है। आखिर ये रेस्ट में क्यों आया, इसका रीजन हमको बताना है, ठीक है। तो option number A, the batsman did not hit the ball hard enough, मतलब कि बैट्समैन जो था वो बॉल को ज्यादा ताकत के साथ हिट नहीं किया। अरे जितना ज्यादा का ताकत से हिट भी करेगा तो मान लेते चलिए हिट भी क्या ज्यादा ताकत के साथ, तो वो बॉल तो ग्राउंड के साथ में आएगा, तो ऐसा तो नहीं है ना कि वो आ, रुकेगा ही नहीं, रुकेगा कहीं ना कहीं जाकर। या velocity is proportional to the force exerted on the ball, यानी force is directly proportional to velocity, नहीं ऐसा तो नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि जितना ज़्यादा फोर्स लगाएंगे उतना ज़्यादा वेलोसिटी, मतलब कि उतना ज़्यादा वेलोसिटी के साथ जाएगा, लेकिन नहीं ऐसा नहीं होता है, क्योंकि फोर्स क्योंकि फोर्स का मतलब ये नहीं होता है कि आप किसी बॉडी में फोर्स लगाए वो बॉडी मोशन में आ गया। ऐसा भी केस आ सकता है कि आप फोर्स लगाए और फोर्स के कारण बॉडी मूव भी नहीं किया, ऐसा भी केस आता है, ठीक है। तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा, ये भी ऑप्शन नहीं होगा, चलिए ठीक है। There is a force on a ball opposing the motion, यानी हम लोग जो फोर्स लगा है वो मोशन का अपोज कर रहा है, ना ना ना, ये भी कैसे होगा, ये भी नहीं, ऐसा भी नहीं हो सकता है। देयर इज नो अनबैलेंस्ड, एक minute, there is a force on the ball opposing the motion, हाँ ये हो सकता है, ये हो सकता है। मतलब क्या मतलब आप जो फोर्स लगाए है ना, वो मोशन को क्या कर रहा है, अपोज कर रहा है। मोशन को क्या कर रहा है, जैसे ये बॉल है, बॉल इधर से जाना स्टार्ट हुआ तो इसके मोशन को अपोज कर रहा है। और ये कौन तरीके, एक तरह का फोर्स है, एक तरह का फोर्स ही है। और पता है ना आपको, जब मैं फ्रिक्शन बता रहा था तो जिस डायरेक्शन में मोशन होता है उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स लगता है, और उसी फोर्स को क्या बोलते हैं, फ्रिक्शनल फोर्स बोलते हैं। और इसी फ्रिक्शन फोर्स के कारण क्या होता है, बॉडी जो है वो धीरे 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 क्या होगा, रुक जाएगा। ठीक है, तो option number C is the right answer. चलिए ये चीज हो गया, हम्म, सर हो गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलना चाहता है देख लेते हैं मैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the correct equation, which is the correct equation, इसमें कौन सा करेक्ट इक्वेशन है, सही इक्वेशन है। ठीक है, तो देखता हूँ A is equal to V minus U upon T, B है A is equal to U plus V T, A is equal to V plus U by T या V is equal to U T plus है। तो हमको पता है कि न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन कुछ मोशन देता है। कौन कौन सा न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन होता है, एक होता है S is equal to U T plus half A T square, और एक होता है V square minus U square is equal to two A S, और एक क्या होता है V is equal to U plus A T. ठीक है, तो हमको कुछ मिलता जुलता इसी का नजर आ रहा है, तो हम देखेंगे कि कौन सा सही होगा। अच्छा, अगर v equal to U plus A T है तो क्या हम लोग लिख सकते हैं a is equal to V minus U upon T लिख सकते हैं ना। A T is equal to क्या हो जाएगा, we minus you, तो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, v minus U upon T, इसलिए option number A is the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आप थोड़ा फास्ट जाऊंगा, ठीक है, क्योंकि टाइम ज्यादा हो रहा है। चलिए next question, the working principle of washing machine. Washing machine किस प्रिंसिपल पर काम करता है? वॉशिंग मशीन में क्या होता है, अगर घर में आपका वॉशिंग मशीन होगा तो वॉशिंग मशीन जैसे ही ऑन करते हैं तो क्या होता है, इस तरह से पूरा का पूरा पानी जो होता है वो रोटेट करना स्टार्ट हो जाता है, कुछ इस तरह का, और कुछ इस तरह का शेप बनाता है, कुछ इस तरह का शेप बनाता है, है ना। यहाँ पर ज्यादा गड्ढा हो जाता है, बाकी पानी कुछ इस तरह का होता है, ठीक है। और इस तरह का प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन। क्या बोलते हैं, सेंट्रीफ्यूगेशन, यानी सेंट्रीफ्यूगेशन ही होता है। तो सेंट्रीफ्यूगेशन क्या होता है, यानी वॉशिंग मशीन में जो प्रिंसिपल काम करता है वो सेंट्रीफ्यूगेशन प्रिंसिपल पर काम ही करता है। तो सेंट्रीफ्यूगेशन एक तरह का टेक्निक ही है, ठीक है, जिसके तहत हम लोग क्या करते हैं, जिसके तहत कोई भी सॉल्यूशन है या माने कि कोई भी सॉल्यूशन है उसको हम लोग सेपरेट करते हैं, चाहे वो साइज के अनुसार हो, चाहे वो शेप में हो, चाहे किसी भी डेंसिटी में हो, चाहे वो विस्कोसिटी में भी हो, ठीक है। तो वहां पर एक रोटर लगा होता है, वही रोटर क्या होता है, रोटेट होता है, और उस रोटेशन के कारण क्या होता है कि जब कपड़े में जो दाग धब्बे होते हैं ना, वो किसको इसको क्या, वो बाहर की तरफ निकलना स्टार्ट हो जाता है। और इसी प्रिंसिपल में मेरा कौन काम करता है, वॉशिंग मशीन काम करता है। चलिए, हाँ, डायलिसिस क्या होता है, डायलिसिस, डायलिसिस एक्चुअली में बायोलॉजी का चीज है, मेडिकल का चीज़ है, वो बाद में बताऊंगा मैं। रिवर्स ऑस्मोसिस समझ लीजिए, ये भी तो केमिस्ट्री का चीज़ है, लेकिन मैं बता देता हूँ रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होता है, ठीक है। रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होता है कि एक तरह का आप जो आरओ का यूज करते हैं ना, आरओ, आरओ, ये आरओ का फुल फॉर्म ही होता है रिवर्स ऑस्मोसिस। आरओ जो पानी को आप शुद्ध करने के लिए, जो यू पानी को शुद्ध करने, पानी को प्यूरिफाई करने के लिए जो आप आरओ का यूज करते हैं, एक्चुअली में कभी सोचते हैं इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसी का फुल फॉर्म होता है रिवर्स ऑस्मोसिस। यानी आरओ क्या होता है, आरओ एक तरह का वाटर प्यूरिफिकेशन प्रोसेस होता है, जिसके तहत हम लोग क्या करते हैं कि जो भी मेरा, जो भी मेरा पानी के नीचे में जो जो मॉलिक्यूल्स होता है उसको क्या करता है, उसको उसमें से आयन को रिमूव कर देता है, उसमें से अनवांटेड मॉलिक्यूल्स को क्या करता है, रिमूव कर देता है, और कुछ कुछ लार्ज जो पार्टिकल है ना उसको क्या करता है, वो छान लेता है। तो इस तरह का प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रिवर्स ऑस्मोसिस, रिवर्स ऑस्मोसिस बोलते हैं, जैसा कि आप फिगर में देख रहे होंगे ये प्रोसेस होता है, यही इस पर, पर काम करता है रिवर्स ऑस्मोसिस। जैसे ये मेरा वाटर है, ये मेरा साल्ट वाटर है, कुछ अनवांटेड मटेरियल है, कुछ इस तरह का बड़े बड़े कुछ पार्टिकल है, ठीक है। ये क्या करता है, जैसे ही स्विच को ऑन किया तो प्रेशर को अप्लाई करता है, यहाँ पर स्विच को ऑन करेंगे, प्रेशर को अप्लाई करेगा, अप्लाइड प्रेशर होगा, अप्लाइड प्रेशर के कारण क्या होगा, यहाँ पर हम लोग यूज करते हैं सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। बहुत सारे अलग अलग मटेरियल का यूज करते हैं, अलग अलग चीजों का यूज करते हैं, पत्थर माने अलग अलग मटेरियल का। आप जब कभी आरओ का जब खोले होंगे तो उसमें देखे होंगे कि छोटा छोटा दाना दाना टाइप का कुछ इस तरह से रहता है, जिसको हम लोग बोलते हैं सेमी परमेबल प्रीमेबल मेम्ब्रेन बोलते हैं। और यही सेमी परमेबल का काम होता है वाटर को फ्रेश करने का। तो यहाँ से जैसे ही, यहाँ से जैसे ही मतलब कि जो जो बड़ा बड़ा पार्टिकल है वो इधर के ही तरफ रुक जाता है, और साल्ट वाटर को क्या करता है, ये साल्ट वाटर जैसे इसके अंदर घुसता है साल्ट वाटर को खत्म कर देता है, और सिर्फ और सिर्फ क्या निकलता है, फ्रेश वाटर निकलता है। मतलब ये जो मिनरल को एक तरह से देखिएगा ना कि बहुत सारे अमाउंट में मिनरल जो होता है ना इसको भी ये रिड्यूस कर देता है, बहुत सारे मिनरल को ही रिड्यूस कर देता है, ठीक है। तो ये ज्यादा आरओ का पानी पीना भी हमारे सेहत के लिए मतलब लाभदायक नहीं होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the separation of a cream from milk by churning is due to, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं कि मिल्क, जब आप जो मेरा मिल्क होता है उसमें से क्या करते हैं कि हम लोग क्रीम को अलग कर सकते हैं, करते हैं ना मिल्क का, आप दूध का यू दूध का, अच्छा क्रीम कैसे बनता है, दूध से ही बनता है ना, आखिर कौन सा ऐसा आप, आखिर क्या उसमें होता है कि आप किस तरह से उसको दूध से क्रीम को सेपरेट कर देते हैं, ये मेरे को बताना है। ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण, कोहेसिव फोर्स के कारण, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण, या इसमें से कोई नहीं, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स होता है सर कि अगर दो बॉडी है, दो बॉडी के बीच का अगर डिस्टेंस are है, इसका एम वन और एम टू है, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है M one M two inversely proportional R two sir, ये तो नहीं होगा सर, ठीक है। कोहेसिव फोर्स क्या होता है, कोहेसिव फोर्स होता है सर कि अगर मेरा सेम मॉलिक्यूल है, अगर मेरा सेम मॉलिक्यूल है, अगर ये दोनों मॉलिक्यूल के बीच में क्या हो रहा है, अट्रैक्शन हो रहा है, क्या हो रहा है, अट्रैक्शन हो रहा है सेम मॉलिक्यूल के बीच का, तो उस तरह का फोर्स को बोलते हैं कोहेसिव फोर्स। क्या बोलते हैं, कोहेसिव फोर्स, यानी same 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 same, क्या क्या, same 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 same. जैसे वाटर वाटर, जैसे वाटर वाटर में आप देखे होंगे कि, कि उसमें क्या होता है कि जब बारिश का मौसम होता है या जब आप नहाते हो तो वाटर का ड्रॉपलेट बन जाता है। एक्चुअली में सरफेस टेंशन के ही कारण होता है, लेकिन उसमें एक और प्रॉपर्टी काम करता है, कोहेसिव फोर्स होता है, यानी इस तरह का राउंड बना देता है, ठीक है। और ये कोहेसिव फोर्स में क्या होता है कि इसमें वैन डर वाल फोर्स काम करता है। कौन सा फोर्स काम करता है? Van der Waals, van der Waals force काम करता है। कौन सा फोर्स काम करता है? वैन डर वाल फोर्स पड़ता है। और इसमें क्या होता है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी, इसमें कौन सा बॉन्ड होता है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है। कौन सा बॉन्डिंग होता है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है। तो दो तरह का फोर्स होता है, माने कि मैटर, मतलब कि मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स और अलग मॉलिक्यूल, मतलब मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल नहीं बोलूंगा, अगर अलग अलग मॉलिक्यूल्स है, ठीक है, तो उसमें एक अधेशन फोर्स लगता है। अगर अलग अलग मॉलिक्यूल्स है तो उसमें कौन सा फोर्स लगता है? अधेशन फोर्स लगता है। कौन सा फोर्स? अधेशन। लेकिन अगर सेम सेम है, अगर सेम सेम है तो उसमें कोहेशन फोर्स लगता है, ठीक है। तो आप अलग अलग में अधेशन और सेम सेम में कोहेशन। तो अगर कोई मेरा, अगर कोई मेरा वाटर ड्रॉपलेट अगर राउंड फिगर में है तो वो कोहेशन के कारण होगा। लेकिन अगर ये कोई वाटर, कोई भी चीज अगर पानी में पूरा जमीन में टुकड़ा हुआ है कुछ इस तरह का, तो किसके कारण हो रहा होगा? अधेशन के कारण हो रहा होगा, ठीक है। इसमें कौन सा अट्रैक्शन होता है? अधेशन में अट्रैक्शन होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन, इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन होता है, ठीक है। अगर आप मैं फिगर का बात करूँ तो ये अगर फिगर देख रहे हैं तो इसमें आपको पता चल रहा होगा, जैसे ये मेरा कोई सरफेस है, ये कुछ इस तरह का सरफेस है, ठीक है, और ऊपर भी आप सरफेस देख रहे हैं कुछ इस तरह का, ठीक है। तो आप सरफेस और यहाँ पर वाटर का जो ड्रॉपलेट है, ये दोनों के बीच में जो अट्रैक्शन हो रहा है ना, सरफेस और वाटर के बीच में दोनों अलग अलग मॉलिक्यूल है, तो इसके बीच में क्या होगा? एडहेशन होगा। लेकिन ये वाला फिगर, आप ये वाला जो एरिया देख रहे हैं, इस एरिया में क्या हो रहा है? Water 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 water, same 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 same. तो इस तरह को प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं? कोहेशन प्रॉपर्टी। फिर आप ऊपर में देख रहे हैं कि ये मेरा सरफेस, तो वाटर और फिर ये सरफेस यानी वाटर और सरफेस यानी एडहेशन, ये प्रॉपर्टी देख रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज क्या हो गया। या आप अगर ग्लास आप देखे होंगे कि अगर ग्लास है, ग्लास में पानी भरा हुआ है तो कुछ इस तरह का शेप बन जाता है ना, आप देखे होंगे ध्यान से, इस तरह का शेप बन जाता है। ये शेप, ये ग्लास और ये वाला चीज देख रहे हैं यहाँ पर जो होता है, ये दोनों के बीच में कौन सा लग रहा है? एडहेशन लग रहा है। लेकिन ये जो नीचे की तरफ आ गया वो किसके, कौन सा फोर्स के कारण हो रहा है? कोहेशन फोर्स के कारण हो रहा है, कोहेशन फोर्स के कारण हो रहा है, ठीक है। चलिए इसके बाद सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स में क्या, जैसा कि मैंने बताया था कि जो मेरा वॉशिंग मशीन था उसमें सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ही एक तरह का लगता है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है, तो कुछ इस तरह का रोटेशन होना स्टार्ट हो जाता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स में। तो मैं आपको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का भी कॉन्सेप्ट को क्लियर करने का कोशिश करता हूँ। एक्चुअली इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। एक्चुअली इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी। तो समझ लेते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है। देखिए सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है, जैसे कि कोई पर्सन खड़ा है, वो पर्सन क्या किया कि एक रस्सी से बांध कर एक पत्थर को क्या किया, बांध दिया। पत्थर को बांध करके क्या किया, वो रोटेट करना अब स्टार्ट कर दिया, कुछ इस तरह से रोटेशन किया, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में दो तरह का, इस केस में सबसे पहले तो पाथ ऑफ इनर्शिया लगता है। पाथ ऑफ क्या लगता है, इनर्शिया लगता है, पाथ ऑफ इनर्शिया लगता है, ठीक है। और पाथ ऑफ इनर्शिया के कारण क्या होता है कि बॉडी मेरा रोटेट होता है, माने एक ही दम एकदम टेंशन के साथ मेरा बॉडी क्या होता है, रोटेट होना स्टार्ट हो जाता है, और उसको बैलेंस भी करके रखा हुआ होता है, ठीक है, पाथ ऑफ इनर्शिया के कारण है। अब होता क्या है कि ये सेंटर, ये मेरा क्या सेंटर है, तो सेंटर के टवार्ड्स यानी सेंटर की तरफ जो फोर्स लगता है ना, उसको हम लोग बोलते हैं सेंट्रीपेटल फोर्स, और सेंटर से जो दूर जो फोर्स लगता है ना उसको बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। क्या बोलते हैं? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। याद रखना है, सेंटर की तरफ, सेंटर को जो पीटेगा, सेंट्रीपिटल है ना, सेंटर को जो पीटा, सेंटर को जो पीटा वो सेंट्रीपिटल फोर्स, और सेंटर की तरफ से जो दूर उड़ गया फ्यूगल, फ्यूल, फ्यू, फुर, फुर हो गया, फुर हो गया, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ठीक है, ये होता है। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का एक फार्मूला होता है एम ओमेगा स्क्वायर, और सेंट्रीपिटल का फोर्स फार्मूला होता है M into V square by R. ये, ये जो वी स्क्वायर बाई are जो होता है ना वो एक्चुअली में एक्सेलरेशन होता है। कौन क्या होता है? एक्सेलरेशन। कौन सा एक्सेलरेशन सर? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है। कौन सा एक्सेलरेशन होता है? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है। और ये जो ओमेगा है ना वो एक्चुअली में ओमेगा कौन वाला ओमेगा? एंगुलर वेलोसिटी। कौन सा ओमेगा? ओमेगा का मतलब होता है एंगुलर वेलोसिटी, और वी का मतलब होता है लीनियर वेलोसिटी। जैसे कोई कार है, कार अगर, कार अगर चारों तरफ अगर कोई मतलब घूम रहा है एक सर्कुलर पाथ में, तो वो सर्कुलर पाथ में घूमता तो है लेकिन फिर भी सेंटर की तरफ नहीं गिरता है। क्यों नहीं गिरता है? इसलिए नहीं गिरता है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यानी जो सेंट्रीपिटल फोर्स तो लग रहा है, लेकिन सेंट्रीपिटल फोर्स को बैलेंस करने का काम कौन कर रहा है? सेंट्रीफ्यूगल। यानी एफ सी इक्वल टू क्या हो जाता है, ये जो जी यानी ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बराबर हो जाता है, ठीक है। Centripetal force is equal to क्या हो जाता है? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, जिसके कारण कोई भी पर्सन अगर या कोई भी कार या कोई भी साइकिल अगर सर्कुलर पाथ में रोटेट कर रहा है तो वो अपने आप को बैलेंस करके रख सकता है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा आपका कॉन्सेप्ट हो गया सेंट्रीफ्यूगल एंड सेंट्रीपिटल का। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि एक ऑब्जेक्ट ऑफ मास 50 KG is raised to a height of 10 metre, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट है जिसको हम लोग 10 मीटर के हाइट पर लेकर गए हैं, तो हमको निकालना है पोटेंशियल एनर्जी, और इस बॉडी का मास है 50 केजी और 10 मीटर का हाइट में, तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है एम जी एच के बराबर। तो मास किसके बराबर है? 50 केजी 10 है, और जी का वैल्यू किसके बराबर होता है? 10 के ही बराबर होता है, तो 5000 जूल आंसर हो जाएगा। कितना आंसर हो जाएगा? 5000 जूल। और यही जो मेरा एम जी एच होता है ना, वो वर्क डन के कन्वर्ट, वर्क डन में कन्वर्ट, वर्क डन में हो जाता है चेंजिंग। किसमें चेंजिंग हो जाता है? वर्क डन। क्योंकि मैंने बताया था कि वर्क डन कुछ नहीं होता, वर्क डन होता है मेरा, जो वर्क डन ही मेरा किसके बराबर होता है? एनर्जी के बराबर होता है, या चेंज इन काइनेटिक एनर्जी या चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, जितना भी टाइप का आपको उसमें एनर्जी देखने को मिल रहा है, ठीक है, वो सारा का सारा एनर्जी जो होता है वो किसके बराबर हो जाता है? वर्क डन के बराबर हो जाता है। तो इसमें सिर्फ अगर ये बॉडी रेस्ट में है तो सिर्फ और सिर्फ कौन किसमें नजर आ रहा है? पोटेंशियल एनर्जी, यानी वर्क डन इक्वल टू क्या हो जाएगा? चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी के बराबर हो जाता है। और इसलिए हम लोग अगर वर्क डन भी पूछा होता ना आपसे क्वेश्चन में, अगर पोटेंशियल एनर्जी नहीं पूछकर अगर वर्क डन भी पूछा हुआ रहता ना, तो फिर भी इसका आंसर क्या हो जाता? 5000 जूल ही आंसर हो जाता, ठीक है। चलिए आगे की तरफ आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which is the correct answer? Mechanical energy is equal to kinetic energy plus potential energy, mechanical energy is equal to kinetic energy minus potential energy, ये और ये कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। मैंने जैसे कि आपको बताया कि इसमें मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है, कौन सा एनर्जी का बात कर रहा है? मैकेनिकल एनर्जी। तो मैकेनिकल एनर्जी जो होता है वो हमेशा याद रखिएगा वो kinetic energy plus potential energy के बराबर होता है, kinetic energy plus potential energy के बराबर होता है। मैकेनिकल एनर्जी सिंपल से याद रखना है आप लोगों को कि kinetic energy plus potential energy के बराबर होता है।
इस तरह से मैंने आज दस दस क्वेश्चन आप लोग को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कराया और ये आपको जो भी बच्चे अभी जो पूरा का पूरा जो सेशन कंप्लीट किए होंगे उनको पता चल गया होगा कि मैं 10 क्वेश्चन तो सिर्फ नाम का 10 क्वेश्चन में करवाता हूं, लेकिन यहां से कम से कम 40 से 50 क्वेश्चन निकल कर सामने आ जा रहे हैं, है ना। मैं सारा का सारा कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं और अच्छे से इजी वे में समझाने का कोशिश कर रहा हूं और जहां फिगर पॉसिबल होता है वहां फिगर को भी दिखाने का मैं कोशिश कर रहा हूँ। ये सारा का सारा मैं 10 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया। अब अगले सेशन की तरफ मैं आगे की तरफ बढ़ूंगा, वो मैं कल लेक्चर आऊँगा, तो कल भी आप हमेशा अपडेट रहिएगा, कभी भी वीडियो डाला जा सकता है। कुछ दिनों के बाद मैं कोशिश करूंगा कि एक पार्टिकुलर टाइम पर वीडियो को अपलोड कर दिया जाऊं। अभी कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण टाइम पर वीडियो अपलोड नहीं हो पाती है, इसके लिए मेरे तरफ से सॉरी। आज के लिए बस इतना ही, thank you.